haryana board के रिजल्ट को लेकर अब आपके मन में भी सवाल है कि क्या रिजल्ट खराब आया, क्यों आया, क्या रिजल्ट दोबारा आ सकता है, रिजल्ट की website हैक होगी, क्या हुआ। तो इन सब सवालों के जवाब आपको आज की इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। ए टू जेड यहाँ पर हम बात करने वाले हैं आपकी सभी डाउट्स के ऊपर, तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है। वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है और वीडियो के लास्ट में जो है आपको यहाँ पर एक बात मैं बोलूँगा वो सुन के जानी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं स्टार्टिंग से। देखिए स्टार्टिंग से चलते हैं ताकि सबको समझ में आ जाए कि भाई यहाँ पर जो है हरियाणा बोर्ड का रिजल्ट आया। रिजल्ट में जो पहले अपडेट्स आ रही थी कि अब की बार बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा, ये वो हमने खुद बताई थी भाई। अब हम जो है झूठ नहीं बोलेंगे कि हमने नहीं बोला, हमने खुद बोला था कि रिजल्ट अच्छा आएगा, लेकिन फिर एकदम से क्या हुआ, रिजल्ट में गड़बड़ कहाँ से हुई। तो देखिए पहले जो अपडेट्स आ रही थी वो ये थी कि अब की बार जो है रिजल्ट अच्छा आ सकता है। जो रिपोर्ट्स छपी वो भी हमने आपको दिखाई थी, अपने मन से कुछ नहीं बोला। लेकिन एट लास्ट जो है ये हुआ कि आपके रिजल्ट में जो है यहाँ पर परसेंटेज थोड़ी डाउन रही। उसके कुछ रीजंस बताए गए हैं जिनके ऊपर जो है हमने रिपोर्ट्स इकट्ठा की। सबसे पहले तो एक रीजन बताया गया कि अब की बार जो है लास्ट में यहाँ पर ग्रेडिंग सिस्टम लागू कर दिया गया, यानी कि आपको पता है अब की बार ग्रेड्स वगैरह आपको मिले हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है दूसरा यहाँ पर हम बात करें कि भाई अब की बार जो है आपको यहाँ पर आपके स्कूल्स जो थे उनमें भी यहाँ पर कहीं ना कहीं कमी बरती गई है, और भी बहुत सारे रीजन्स बताए गए। तो ये तो बात हो गई रिजल्ट की। इसके अलावा कल एक खबर आई जिसने हड़कंप मचा दिया कि भाई हरियाणा बोर्ड की जो है साइट हैक हो गई थी और उसकी वजह से रिजल्ट में थोड़ी गड़बड़ हुई। यहाँ पर आप न्यूज़ भी देख सकते हैं। इस न्यूज़ को जो है यहाँ पर आप देखिए, हरियाणा बोर्ड की साइट हैक होने की आशंका, जांच में जुटे अधिकारी। जूम कर देता हूँ मैं न्यूज़ को। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड के दसवीं के नतीजों को घोषित हुए अभी सप्ताह भर ही नहीं हुआ है कि बोर्ड की website से विद्यार्थियों की अटपटी मार्कशीट डाउनलोड हो रही है। ऑनलाइन मार्कशीट में विषयों की जगह अटपटे नाम लिखे हैं, जिन्हें देखकर बोर्ड की आधिकारिक website के हैक होने का अंदेशा लगाया जा रहा है। मामले की भनक बोर्ड मुख्यालय को भी लगी और बोर्ड मुख्यालय यहाँ पर जो है उन्होंने कहा कि जांच चल रही है वीपी यादव ने। दरअसल हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की website कुछ विद्यार्थियों ने अपनी दसवीं के नतीजों की मार्कशीट निकलवाई थी। दसवीं की छात्रा स्नेहा, मनीषा, सोनू, सुनील ने बताया कि शिक्षा बोर्ड की आधिकारिक website से डाउनलोड की गई मार्कशीट में उनके नाम, पिता का नाम, माता का नाम, रोल नंबर, जन्म तिथि तो सब ठीक है, लेकिन जो उनके प्राप्त अंक है यानी कि उनके जो नंबर हैं उनमें गड़बड़ी है। कोई कह रहा है कि हमारे यहाँ पर जो है इंटरनल के नंबर नहीं दिखा रखे, कुछ और नहीं दिखा रखा। तो इन्हीं सब चीज़ों को लेकर जो है अंदेशा लगाया गया कि यहाँ पर जो है website हैक हो गई है। इन्हीं के यहाँ पर आपने देखा होगा कि यहाँ पर जो मार्कशीट आई है उसमें लिखा हुआ है नीचे 2027, 2030, तो कहीं ना कहीं जो है गड़बड़ी हुई है। अब यहाँ पर जो है ये न्यूज़ थी। अब इसके आगे इसकी जो है जांच की गई कि भाई क्या सच में website हैक हो गई। तो अगली न्यूज़ में आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप न्यूज़ देख सकते हैं कि भाई यहाँ पर जो है जाँच में हरियाणा बोर्ड की website सही निकली, कोई हैक नहीं हुआ था। यानी कि यहाँ पर बोर्ड की तरफ से कहा गया कि भाई website जो है हैक नहीं हुई थी, ये गलती गूगल ट्रांसलेट की वजह से हुई थी। लेकिन यहाँ पर स्टूडेंट्स का जो डाटा है वो हमारे पास सुरक्षित रखा हुआ है, यानी कि बोर्ड के पास जो है स्टूडेंट्स का डाटा सुरक्षित रखा हुआ है जो कि बोर्ड डायरेक्ट आपके स्कूल्स में भेजेगा। यानी कि एक तो आप अपने फ़ोन में अपनी मार्कशीट देख रहे हो, अपने नंबर देख रहे हो, और एक यहाँ पर जो है आपके जो स्कूल में सर्टिफिकेट आएगी उसमें नंबर आएंगे। तो आप लोग जो है टेंशन मत लीजिए, बिल्कुल सही आएगा, कुछ भी गड़बड़ नहीं होने वाली, ठीक है। अब हम बात करते हैं तो क्या रिजल्ट दोबारा आ सकता है। तो देखिए बोर्ड ने बिल्कुल कह दिया रिजल्ट वगैरह दोबारा कुछ नहीं आने वाला, बोर्ड की वेबसाइट बिल्कुल सही थी। लेकिन एक बात है वो मैं आपको बता देता हूँ, आपके जो नंबर आए हैं उनमें अगर आपको लगता है कि भाई हमारे नंबर कम हैं, ठीक है, हमारे और अच्छे आने चाहिए थे, या फिर आप सही सही लिख के आए थे फिर भी जो है यहाँ पर दिक्कत हुई है, तो आप लोगों के लिए जो है बोर्ड ये कह रहा है कि हम लोग जो है ऐसे स्टूडेंट्स का स्वागत करते हैं। ऐसे स्टूडेंट्स तुरंत की तुरंत जो है रीचेकिंग, रिवॉल्यूशन, कंपार्टमेंट, इंप्रूवमेंट वगैरह के लिए अप्लाई कर दें। यानी कि अगर किसी स्टूडेंट को लगता है कि भाई उसका रिजल्ट जो है उसके किए हुए के मुताबिक नहीं आया, तो उसके जो है बिल्कुल नंबर बढ़ेंगे अगर वो रीचेकिंग रिवॉल्यूशन के लिए अप्लाई करता है और अगर वो लिख के आया था तो, ठीक है। यानी कि रिजल्ट में जो हुआ वो हुआ, वो एक अलग बात है, रिजल्ट अब दोबारा नहीं आएगा। अगर आपको कोई जो है बरगला रहा है ये कह के रिजल्ट दोबारा आएगा तो बिल्कुल गलत है, रिजल्ट दोबारा नहीं आएगा। थोड़ी गड़बड़ी हुई थी लेकिन वो गूगल ट्रांसलेट की वजह से हुई थी, अब सब कुछ ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आप लोग जो है अब अगर यहाँ पर आपके रिजल्ट में दिक्कत है तो सबसे पहले तो थोड़ा वेट कीजिए ओरिजिनल मार्कशीट यानी कि जो आपके स्कूल्स में आती है, ठीक है। क्योंकि देखिए आपका जो रिजल्ट आप लोग डाउनलोड करते हो उसमें भी नीचे एक चीज़ लिखा रहती है कि आपने पढ़ी नहीं पढ़ी। देखिए यहाँ पर disclaimer, HBSE is not responsible for any inadvertent error that might have corrupt in the result being published through this website. The result published on this website are for immediate information. These cannot be treated as original marksheet. Original marksheet have been issued by the board separately. यानी कि बोर्ड ये कहता है कि भाई यहाँ पर जो रिजल्ट आ रहा है उसमें थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, लेकिन जो फाइनल रिजल्ट होता है वो आपका बोर्ड की तरफ से आपकी मार्कशीट स्कूल्स में भेजी जाती है। इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर जो है आपके अगर मान लीजिए सत्रह नंबर दे रखे हैं तो ओरिजिनल में पच्चीस हो जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन कुछ एक गलतियाँ होती हैं जो कि यहाँ पर आपकी निकल सकती हैं, ठीक है, कई बार ऐसा होता है। तो आप लोग जो है सबसे पहले तो वेट कर लीजिए। इसके अलावा बोर्ड ये भी कह रहा है कि अगर आपको वेट नहीं करना है तो आप लोग जो है हरियाणा बोर्ड ने यहाँ पर आपको ऑप्शंस दिए हैं। आप लोग जो है हरियाणा बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर अपना रीचेकिंग का फॉर्म भर दीजिए, चाहे आप ओपन से हैं रेगुलर से हैं। रीचेकिंग का नहीं भरना, रिवोल्यूशन का भर दीजिए। मैंने इनके ऊपर वीडियो भी बना रखी है कि कौन सा भरना अच्छा है, ठीक है, तो वो वीडियो भी आप लोग देख लेना। इसके अलावा कंपार्टमेंट का ऑप्शन दिया गया है, improvement, full improvement, partial improvement, बहुत सारे ऑप्शंस दिए हैं हरियाणा बोर्ड ने। यानी कि अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर जो है हमारे एक दो सब्जेक्ट में मामला गड़बड़ा गया तो आप लोग जो है इसी साल यहाँ पर अपनी साल बचा सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। सो आज की वीडियो में मैंने आपके जो है सारे के सारे डाउट्स जो अभी चल रहे थे आपके मन में उनके ऊपर बात कर ली है। एक बार फिर से वीडियो को रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले हमने बात की कि आपका रिजल्ट जो है आपके बार थोड़ा सा डाउन क्यों हुआ, तो उसके अलग अलग रीजंस बताए जा रहे हैं। कहीं कह रहे हैं टीचर्स की कमी थी, कुछ एक बता रहे हैं कि जो है लास्ट में यहाँ पर स्टूडेंट्स के जो है जो लास्ट कॉपी चेकिंग के बाद जो यहाँ पर दोबारा से, क्योंकि आपको पता है आपकी जो है कॉपियाँ सिर्फ एक बार चेक नहीं होती, उनको जो है अलग अलग दो तीन प्रकार से चेक किया जाता है, उनमें थोड़ी गड़बड़ हो गई है, कुछ और रिपोर्ट्स कुछ कह रही हैं, तो ये रीज़न तो हम अलग हटाते हैं। दूसरा हम बात करते हैं कि रिजल्ट की जो website हैक हुई थी उसमें क्या फंडा रहा। तो यहाँ पर जो है website हैक नहीं हुई, उसमें थोड़ी सी गड़बड़ आई थी, उसके बाद जो है सब कुछ ठीक हो गया, ऐसा बोर्ड ने कह दिया है। इसके अलावा थर्ड हम बात करें यहाँ पर कि क्या रिजल्ट दोबारा आएगा, तो गाइज बिल्कुल नहीं, रिजल्ट दोबारा नहीं आने वाला है। बोर्ड ने ये कहा है कि अगर आप चाहते हैं कि आपका जो है रिजल्ट सुधरे तो उसके लिए आपको हमने बहुत सारे ऑप्शंस दे दिए हैं, आप लोग जो है उनके लिए अप्लाई कर सकते हो। और गाइज मैं आपको सच बताऊं, बहुत सारे स्टूडेंट पिछले बार भी अप्लाई किए थे और बिल्कुल रिजल्ट सुधरता है भाई, बिल्कुल सुधरता है। क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पर जो है हरियाणा बोर्ड में कहीं ना कहीं देखिए गलतियाँ किसी भी बोर्ड में हो सकती हैं, सिर्फ हरियाणा बोर्ड की बात नहीं है, ठीक है, टीचर्स भी इंसान है भाई। तो आप लोग जो अपने रीचेकिंग रिवॉल्यूशन ये जो है फॉर्म भरकर भी अपनी गलती को जो है सुधार सकते हैं। मैंने ऐसे ऐसे स्टूडेंट देखे हैं जो फेल हो रहे थे, बाद में जब उनकी कॉपियाँ चेक हुई तो वो जो है पास हो गई। किसी के जो है दस नंबर बढ़ रहे हैं, किसी के सात नंबर बढ़ रहे हैं, बिल्कुल नंबर बढ़ते हैं, ठीक है। तो आप लोग जो है टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। आपने अगर यहाँ पर मेहनत की है भाई, पेपर में मेहनत की है तो आपकी मेहनत वेस्ट नहीं जाएगी। आप लोग जो है उसके लिए अपना फॉर्म अप्लाई कर दीजिए, जो भी फॉर्म आपको अप्लाई करना है, और आपका जो है पंद्रह से बीस दिन के अंदर अंदर दोबारा जो है रिजल्ट आ जाता है। उसके बाद भी अगर आपकी बात नहीं बनती है तो आपको और मौके मिलेंगे आगे। यानी कि बोर्ड का ये कहना है कि रिजल्ट तो दोबारा नहीं आएगा, लेकिन मौके हम जो है स्टूडेंट्स को ज़रूर देंगे और मौके दिए भी हैं, फॉर्म आपके निकल चुके हैं। तो आप लोगों को जो है जो भी फॉर्म अप्लाई करना है उसके लिए जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए मैं एक बात आपको बोलना चाहता हूँ कि भाई अब देखिए कल मेरे पास एक कमेंट आता है कि भाई मेरे 93% आए हैं, बहुत उदास हूँ, पापा ने कहा था कि 96 के आसपास लेके आने। तो देखो यार 93 आ गए ना, बहुत अच्छे हैं भाई, 93 आ गए बहुत अच्छे हैं। 96 और 93 में ज़्यादा फ़र्क नहीं है। वो भी स्टूडेंट है जिनके भाई 60% आ रहे हैं, तुम्हारे 93 आ गए, कम से कम 90 से ऊपर आ गए, और क्या लोगे भाई। और देखिए ये जो नंबर हैं ये आपकी थोड़ी सी हेल्प करते हैं कि भाई आप लोग जो है एक अच्छे कॉलेज में चले जाओगे, ठीक है, या फिर एक बार जो है आपके अच्छे नंबर आ गए, पूरे परिवार में जो है खुशियाँ हो जाएंगी, ठीक है, सब आपको बधाई देंगे, उसके बाद सब भूल जाते हैं। एक 60 वाला भी जिएगा और 93 वाला भी जिएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि 93 वाला ऐसे ही है, नहीं भाई, मेहनत बिल्कुल करता है वो, लेकिन आप लोग जो है अब सिर्फ इस रिजल्ट के पीछे, 10th class के रिजल्ट के पीछे ही जो है बैठ के रोते रहेंगे तो ये कहाँ तक सही है। और आप लोग जो है मैं आपको बता दूँ, एक वीडियो भी आ रही है मेरी दूसरे चैनल पे 10th class के लिए विदाउट एग्ज़ाम, बिना कोई एग्ज़ाम जो है आप लोग जो है नौकरी प्राप्त कर सकते हो। एक नौकरी निकली है इंडिया पोस्ट जीडीएस की, बिना कोई एग्ज़ाम, सिर्फ और सिर्फ 10th की परसेंटेज के बेस पे आपको वो नौकरी मिलेगी। तो आप लोग जो है वो वीडियो जाकर देख लो, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। बहुत अच्छी नौकरी है, बिना किसी एग्जाम के। भाई कोई एग्जाम नहीं देना, कुछ नहीं करना, कोई इंटरव्यू नहीं है, सिर्फ फॉर्म भरना है और उसके बाद आपकी परसेंटेज देख लेंगे वो लोग और जो है एक लिस्ट निकलेगी, उसमें नाम आ गया तो आपको जो है नौकरी मिल जाएगी, सरकारी नौकरी। तो आप लोग जो है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, वीडियो देख लेना, उस वीडियो का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस वीडियो के। और बात करें इस वीडियो की तो मैंने आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए हैं। अब जो है आगे हरियाणा बोर्ड की तरफ से कोई अगर नई अपडेट आती है तो आपको बता देंगे, वरना आप लोग जो है अब आप लाइफ में आगे बढ़िए। 10th वाले जो है अब 11th पे ध्यान दीजिए, 12th क्लास वाले जो है अब आगे यहाँ पर अपने कॉलेज एडमिशन के ऊपर फोकस कीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।